नमस्कार, मैं हूं मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं Navbharat Times. और आज हम Navbharat Times में बात करेंगे गोपालगंज की बेटी प्रियंका से और प्रियंका के साथ जो दुर्व्यवहार हुआ था गोपालगंज के थावे महोत्सव में, उसको लेकर के आखिर पूरा माजरा क्या था और कैसे शुरुआत हुई इसकी, हम खुद बात करते हैं प्रियंका से। प्रियंका, आखिर उस दिन घटना क्या हुई थी?
सबसे पहले Navbharat Times देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम, नमस्कार। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अ, क्या घटना हुई थी, वीडियोस आपने देखे होंगे कैसे एंकर द्वारा जो है वो अ, मतलब गंदे तरीके से व्यवहार किया गया मेरे साथ।
जी।
कई बार ऐसा उंगली दिखा के अ, गंदे तरीके से मतलब बात की गई। तो अभी सब वीडियोस में है ही, अभी मैं बार-बार क्या बोलूँ एक ही चीज़ की।
तो प्रियंका, आखिर नौबत कैसे आई इसकी जो है?
देखिए कि जैसा कि सबने आपने देखा ही है कि जैसे अ, कोई भी चीज़ जो है ना वो अचानक से कोई घटना नहीं होती है। जैसे अचानक से आप सोचे कि कुछ हो गया वैसा नहीं होता।
हम्म।
किसी भी चीज़ का जो वो एक बोलते हैं ना जैसे कि पहले आप अ, क्या बोलते जैसे कोई घर बनता है, छत जो होती है, तो छत होने के पहले पहले उसके नींव डाली जाती है।
हम्म।
नींव डालने के बाद फिर पिलर उठता है, उसके बाद ना छत होता है।
हम्म। हम्म।
अचानक से तो छत नहीं हो जाता है। तो यहाँ भी वैसे ही हुआ, पहले नींव डाला गया, फिर पिलर उठा, फिर छत हुआ। मतलब कि मैं बता रही हूँ, तो नींव ये डाला गया जैसे कि मैं गई यहाँ पे तो महोत्सव में मुझे ना पानी पीने के लिए भी किसी ने भी प्रशासन की तरफ से ना एक गिलास पानी पूछा गया, ना ही मुझे बैठने की एक साफ-सुथरी जगह दी गई।
नहीं, इसको थोड़ा सा बताइए। हाँ। हम्म।
मतलब जैसे मान लीजिए मैं यहाँ बैठी हूँ हाँ, मतलब वही बता रही हूँ।
तो उपेक्षित किया गया आपको शुरू से ही, शुरुआत से ही।
और शुरू ये, अ, सामने जो है टेबल जो होता है उस पे बहुत ही गंदे अ, मतलब खा-वा के अ, अ, डब्बे मिठाई के या ग्लास पानी पी के पूरा गंदा पड़ा हुआ था। फिर मेरे भाई साहब जो गए वो उन्होंने मेरे घर वालों ने सोची वो टेबल पूरा साफ किया।
हम्म।
फिर हम खुद पानी खरीद के वहाँ पे जितने हमारे साथ जो महिलाएं गई थी, मेरी माता जी भी गई थी, सबको हमने पिलाया। भाई 3 घंटे हैं तो प्यास तो जाहिर सी बात है कि लगेगी, थोड़ी भूख भी लगेगी।
हम्म।
अब कार्यक्रम करने गए हैं तो पहले से तो उतना ऐसे ही एक रहता है कि यार कार्यक्रम है अच्छे से होना चाहिए। एक आर्टिस्ट को खुद ही एक लिस्ट बना तैयारी करके जाता है।
हम्म। तैयारी करके जाता है जो है, राइट।
फिर जब मंच पर मेरा नाम अनाउंस हुआ, और हाँ मेरा 8 बजे से 9 बजे का स्लॉट था, लेकिन लेकिन मुझे मंच जो है 11 बजे दिया गया और मुझे इसकी बिल्कुल भी सूचना भी नहीं थी कि मेरा जी एकदम एंड में, मतलब लास्ट में।
मतलब बिल्कुल लेट से ही दिया गया था वो मंच जो है। जी।
और इसकी सूचना भी मुझे किसी ने प्रशासन से किसी ने भी नहीं दी थी। उसके बाद अ, अ, मंच पे जब मेरा नाम अनाउंस हुआ कि अब मतलब जो मेल एंकर थे उन्होंने अनाउंसमेंट किया, मेल घोषक भी थे।
हम्म।
फिर जैसे माइक लाने के लिए स्टेज मैं वेट कर रही थी माइक आने का कि माइक आएगा तो फिर मैं गाते हुए चढ़ूंगी। तो जो पीछे पीछे एक ट्रेजरी ऑफिसर थे, टीओ जी, तो उन्होंने बड़ी गंदे तरीके से मेरे से मतलब ब-, ब-, बोला कि अरे आपका नाम अनाउंस हो गया है, चलिए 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 एकदम।
हम्म, टीओ होते हैं।
मैंने फिर मैंने बोला कि हाँ मेरा माइक आ रहा है, 2 मिनट रुकिए, 2-4 मिनट आ जाता है तो मैं गाते हुए चढ़ूंगी। तो आ, वो बोले, तो फिर बहुत एकदम बदतमीजी टाइप से, मतलब बहुत ही दुर्व्यवहार की, ठीक है तो आप ठीक है तो आ, नहीं नहीं चढ़ेगा तो ठीक है हम किसी और को चढ़ा देते हैं, मतलब आप नहीं चढ़ेगा तो हम किसी और आर्टिस्ट को चढ़ा देते हैं।
हम्म।
अरे भैया ये एनुअल फंक्शन है क्या स्कूल का?
मतलब ये कोई तरीका होता है किसी अतिथि कलाकार से बात करने का या किसी भी कलाकार से, किसी भी कलाकार से ये कोई तरीका है कि आप इस तरह से कि हाँ ठीक है चलिए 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 नहीं चढ़िएगा तो हम किसी और को चढ़ा देते हैं। इट्स नॉट द मतलब rule to talk, it's not the way to talk from to anyone, मतलब ऐसा कोई it's not the good way.
कलाकार सुलभ पूरा जी।
तो ये हो गया। फिर भी मैं वहाँ पे जैसे बोलते हैं ना ये सारी चीज़ें चल रही थी बैक से, फिर भी हम सभी लोग उसको बोलते हैं ना कि इग्नोर कर रहे थे कि चलो कोई बात नहीं, मेरा घर है गृह जिला गोपालगंज, ऊपर से माई का दरबार है, थावे माता का दरबार है, तो हम उनसे आशीर्वाद लेने और जो यहाँ की जो जनता है, पब्लिक है गोपालगंज की, या और भी जो दूर दूर से लोग आए थे जो कार्यक्रम सुनने, हम उनसे आशीर्वाद लेके जाएंगे।
हम्म। इग्नोर करते रहे। हम्म।
फिर मैं मंच पर चढ़ी, बहुत सब मतलब अपनी जो एक अ, हमने हाँ गाने वाने जो स्टार्ट किए, जो करा, पब्लिक भी बहुत इंजॉय कर रही थी, बहुत ही पीछे पब्लिक थी, बहुत ही मतलब एकदम बहुत दूर दूर।
कला थी, ये संगीत अपने।
फिर भी तो ये बताइए कि अ, हुआ फिर बीच में आपने देखा ही होगा कि अचानक से प्रोग्राम बंद करने का जिला प्रशासन से आदेश आया, तो हमें थोड़ा आश्चर्य हुआ क्योंकि पब्लिक बहुत झूम रही थी, बहुत फरमाइशें आ रही थी। फिर भी हमने उनको तो मंच से अनाउंस किया कि हाँ
तो डीएम साहब ने तो खुद एक पोस्ट डाला था उन्होंने कि प्रियंका ने काफ़ी कार्यक्रम किया है और काफ़ी समय तक उन्होंने कार्यक्रम दिया और फिर उनका जो आरोप है कि बीच में ही रोक दिया गया, इस बारे में क्या कहना है?
देखिए जो जिला प्रशासन ने मुझ पर देखिए उल्टा आरोप मेरे पे मढ़ रहे हैं कि हमने उनको बहुत समय दिया फिर भी वो गाती रहीं और इसलिए हमने उनको स्टेज से जो है वो आ, मतलब ये हटा दिया या जो भी है।
लॉ एंड ऑर्डर को लेकर।
हाँ, तो ऐसी ये बिल्कुल भी झूठ बात है, बहुत ही मतलब झूठ बोला गया है जिला प्रशासन से, क्योंकि मुझे एक ही बार आ, मतलब उधर से आया तो फिर हमारे भाई साहब भी उस साइड मंच पर खड़े थे कोने पे, तो उन्होंने भी बोला कि जिला प्रशासन से ऐसा आदेश आया कि एक या दो गाना गा के कार्यक्रम की समाप्ति की जाए।
हम्म।
तो फिर हमने सुना तो मुझे थोड़ा हुआ दुख कि यार अभी तो इतने फ... लेकिन फिर भी मैंने माना, मैंने आपने देखा होगा वीडियो में, मैंने बोला कि ठीक है हम तो आशीर्वाद लेने आए हैं और आशीर्वाद लेकर जाएंगे। फिर पब्लिक में से कुछ लोग जैसे फरमाइशें कर रहे थे।
डिमांड करने लगे वो।
अब ये बताइए कि अभी पब्लिक जो है उनको क्या पता है कि कार्यक्रम बंद होने वाला है, वो तो एंजॉय कर रहे हैं, मतलब उनको अच्छा लग रहा है लोग।
हम्म हम्म।
तो अब हम तो अनाउंस करके बोलेंगे ना कि भैया ऐसी ऐसी बात हो गई है तो हम एक या दो गाना गा के समाप्त करेंगे, वो तो मुझे बोलना पड़ेगा ना ऑन स्टेज मुझे खुद से।
हम्म हम्म।
अब ऐसे मैं बीच में ही छोड़ के चली जाऊंगी तो पब्लिक जो है क्या सोचेगी कि भाई अचानक से क्यों मंच से कलाकार बिना बोले चली गई, मतलब अपने आप को क्या समझती हैं, मतलब एक गलत वो जाएगा ना।
हम्म।
तो नहीं नहीं आप समझे नहीं, मतलब मैं अगर बीच में ही उन जो आरोप लगा रहे हैं कि उनको बहुत समय दिया गया, उनको बहुत टाइम दिया गया, वो मंच नहीं छोड़ रही थी कई बार बोलने के बावजूद, ये सब बहुत ही झूठा आरोप है।
कोई मौका नहीं दिया गया आपको? जी।
एक बार ही कहा गया और मैंने बात सुनी, मैंने अनाउंस किया कि कुछ इश्यूज हो गया, उसी बीच में देखिए एंकर जो महिला एंकर है और एक पदाधिकारी भी आए ऊपर एक, तो वो मेरे कान में बोले कि ऐसा ऐसा कुछ law and order this that ऐसा अतीक अहमद के बारे में कि ऐसा मर्डर हो गया तो यहाँ पे दंगे हो जाएंगे, राइट हो जाएगा, लॉ एंड ऑर्डर के जो भी है।
हम्म।
तो हमने उनकी बात बिल्कुल मानी। फिर हमने अनाउंस किया कि एक लास्ट गीत जो है देशभक्ति गीत गा के मैं समाप्त कर रही हूँ। तो वो भी गीत गाने में कम से कम दो चार मिनट तो जाएगा ना। तो फिर वो गाने के दौरान भी कई बार ऐसे उंगली दिखा दिखा के सामने से भी प्रशासन के कुछ लोग खड़े थे और साइड से वो भी बहुत गंदे तरीके से उस दौरान भी बहुत व्यवहार किया गया।
फोर्स कर रहे थे वो आपको समाप्त करने के लिए।
हाँ, और म्यूजिशियन को कह रहे हैं कि वाइंड अप करो, अब वो बेचारा बजा रहे हैं, ऐ मेरे वतन के लोगों गाना शुरू हुआ, वो भी मैंने एक मुखड़ा और एक लास्ट का अंतरा गाया, तो उतना भी तो खत्म हो जाने दीजिए ना। जैसे आपने खुद बोला कि एक गाना गा के शो को बंद कीजिए, तो वो एक गाना भी तो खत्म हो जाने दीजिए, और वो भी हमने पूरा नहीं गाया, तो उसमें भी हमारे म्यूजिशियन को भी तंग किया जा रहा है कि जल्दी वाइंड अप करो, जल्दी बंद करो। ये क्या बात होती है? एकदम गंदे तरीके से, बहुत ही गंदा व्यवहार, जो कि कोई भी कलाकार ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा।
प्रियंका, एक और चीज़ है कि ये सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है कि आपका दुर्व्यवहार किया गया। जिला प्रशासन क्या आपसे दोबारा बात करने की कोशिश की या फिर मामले को सुलझाने का प्रयास किया गया?
देखिए, ऐसा तो उल्टा आप देख रहे होंगे जो एंकर हैं वो खुद ही लाइव आके अनाप शनाप बोल रही हैं कि मैं उस लड़की को नहीं जानती, वो लड़की जो गा रही थी, लड़की लड़की का जो संबोधन है, तो मैं इस पे भी ये बोलना चाहूँगी कि फिर जिला प्रशासन ने फिर ऐसे एंकर को, अगर कोई भी एंकर अगर मान लेते हैं एक सेकंड के लिए कि वो मुझे एक सेकंड के लिए नहीं भी जानती होंगी, तो ऐसा नियम है कि कोई भी कार्यक्रम होता है, कोई भी जो एंकर है अगर उसको नहीं भी पता है तो उस, उस आर्टिस्ट के बारे में या जो भी मतलब आ, आता है उसके बारे में होमवर्क करके आता है।
होमवर्क करके आना चाहिए।
तो मतलब होमवर्क एंकर ने नहीं किया तो ये भी गलती किसकी, तो प्रशासन ने ऐसा एंकर क्यों बुलाया जिसको पता ही नहीं है ना कि हमको किसके बारे में बोलना है, हम ये कौन है क्या है।
हम्म।
तो फिर ऐसे लोग कैसे मंच पर चढ़ जाते हैं, आश्चर्य तो इस बात की है। ऊपर से आरोप मढ़ते हैं कि उन्होंने समय दिया, हमने उन, उनकी बात नहीं मानी, सरासर ये गलत आरोप है ये। और वीडियो का क्लिप भी एडिट करके जो है प्रशासन द्वारा जारी किया गया कि ये देखिए हमने उनको समय दिया फिर भी ये, जो कि सरासर झूठ है। वो जो बदतमीजियाँ थी एंकर की वो उन्होंने उसको कट करके और सिर्फ जो मेरे गान, मेरा जो गाना है मेरे वतन के लोगों वो, और जो मैंने बोला उसको जो है वो डीएम साहब जो है अपने पेज से भी शेयर करते हैं।
आखिरी सवाल ये है कि क्या जिला प्रशासन ने दोबारा संपर्क करने की कोशिश की आपसे या किसी के माध्यम से बात करने की कोशिश की कि इस मामले को सुलझा लिया जाए या फिर माफीनामे की कोई बात हुई इस तरह की?
नहीं, अभी तक तो ऐसा कोई भी आ, मुझे कोई भी कहीं से भी कोई कॉल नहीं आया इस मामले को लेके।
आप क्या चाहती हैं?
देखिए, मैं क्या चाहूँगी, मैं एक कलाकार हूँ और कलाकार के लिए उसका सम्मान ही सब कुछ होता है। आप मुझे दो रुपए कम दीजिए, दो रोटी कम खिलाइए, मत पूछिए, लेकिन एक इज्जत से दो बोल नहीं बोलेंगे तो फिर सब बेकार है। तो मैं क्या चाहूँगी, मैं बिहार सरकार, कला संस्कृति मंत्रालय, पर्यटन विभाग से यही चाहूँगी कि भाई जो मेरे साथ जो ये मेरा जो अपमान हुआ है मंच के ऊपर, इस पे वो संज्ञान ले। और मैं जिला प्रशासन से भी बोलना चाहूँगी कि आपको भी इस पे संज्ञान लेना चाहिए, क्योंकि ये तो मेरा गृह जिला है और ऐसा नहीं है कि मुझे यहाँ पर जानते नहीं है, इसके ज़िले के बाहर भी पूरे नेशनल लेवल पे सब लोग जो हैं सबने प्यार दिया है तो ही मैं हूँ, अदरवाइज मैं पब्लिक के ही प्यार से मैं यहाँ पर खड़ी हूँ। तो मैं यही चाहूँगी कि इस पे जो है देखिए कि एक अगर एक माफ मतलब एंकर से एक वो माफ़ी मांगे कि भाई उसने गलती करी है, भाई एक माफ़ी मांगने से कोई वैसे भी आप छोटे नहीं हो जाएंगे, और अगर अपनी गलती स्वीकार करने वाला हमेशा ही महान होता है।
ठीक है, तो ये वही हाल हो गया कि धृतराष्ट्र बने हुए हैं, जो जिला प्रशासन ना धृतराष्ट्र बना हुआ है, जो मतलब सब कुछ देख रहा है कि हाँ सही है, फिर भी अपनी आंख बंद किए हुए। तो ये मत कीजिए, धृतराष्ट्र मत बनिए।
बिल्कुल धृतराष्ट्र मधुबनी और ये प्रियंका है। प्रियंका का कहना है कि जिला प्रशासन के द्वारा लगातार जो सोशल मीडिया के माध्यम से पोस्ट डाले जा रहे हैं वो बिल्कुल एडिटेड हैं और उन्हें जो है आ, क्या कहा जाए उसको एक तरफा जो है वो प्रोसेस करने की कोशिश की जा रही है। और सबसे बड़ा सवाल यह है कि प्रियंका का कहना है कि जो स्थानीय के जो कलाकार हैं उन्हें सम्मान नहीं दिया गया और आगे से जो थावे महोत्सव हो या कोई भी आयोजन हो तो जो कलाकारों को जो सम्मान मिलना चाहिए वो उनका हक बनता है और इस तरह से जो है उसकी पुनरावृत्ति ना हो। मुकेश कुमार, Navbharat Times, gopalganj.